किसी ने क्या खुबसुरत बात कही है कि किस्मत के भरोसे बैठे रहोगे तो दुनिया से ऐसे ही चले जाओगे जिस दिन संघाश करना सीख लोगे हमेशा इस दुनिया में याद आओगे यूँ बार बार उपर वाले से मांगा मत कर क्योंकि वो भी सोस्ता होगा कभी की पिश्वर के आशरवाद से हमेशा भरी रहें तो दोस्तों आज बात करेंगे कहानी की एक कहानी जो बताती है कि जिन्दगी में होसला कैसे आपको बहुत आगे ले जा सकता है एक दिन के बात है कि एक छोटी से चड़िया काश में अपने उडान भर रही थी रास्ते मुसे बाच मिल जाता है बाच उस चड़िया को खाने को दोड़ता है तो चड़िया उससे अपनी जान की भीग मांती है उसको उस पर रहम नहीं आता लेकिन वो उससे एक शर्त रख कभी भी बाच को नहीं हरा सकती है लेकिन फिर भी वो उसकी कठिन शर्त को हामी भर देती है वो यह भी जानती थी कि उस बाच को हराना ना मुंकिन है लेकिन फिर भी वो अपने सिर को हिलाती है और कहती है ठीक है मैं तुम्हारे साथ इस दौड़ पत्योगता में जरूर च चुरू होती है जैसे ही दोड शुरू होती है वो चडिया जट से उस बाज के सिर पर वैड़ जाती है और जैसे ही वो बाज दोड के आखरी स्थान पर पहुंसता है वो चडिया जट से उड़कर उस रेखा के पार पहुंच जाती है और जीट जाती है अब वो बाज भी इसक इतनी कठेन हो सकती हैं कि ऐसा लगे कि अब इसके बाद कोई सहारा नहीं है। लेकिन जब हम अपनी समझदारी से, चतुराई से और महनत से और इश्यर के भरोसे से काम करते रहते हैं, तो वो मुसीबते हैं, वो विरोध, वो सब कुछ खतम हो जाता है। विरोधी या कार्य आपकी चंता से ज़्यादा मजबूत हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप हार मान जाएं। बलकि समझदारी और धहरे से बैटकर उस समस्या की समाधान के बारे में सोचें। अपने ऊपर विश्वास रखें और आप देखेंगे कि आपको उस समस्या का अपने अंतर मन से ही कहीं न कहीं जरूर मिल जाएगा, लेकिन प्रयास आपको ही करना पड़ेगा। इसलिए अपने प्रयास को, अपनी हिम्मत को और इश्वर के प्रति अपने विश्वास को कभी न छोड़े। देखेगा, जिन्दगी में हर परेशानी आने के बावजू तुद भी सफलता आपको ही मिलेगी।